Welcome back guys in Kartik Biology classes. Today uh, we are going to discuss uh, our new topic of class 10th biology uh, about respiration. Tenth class का टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे आज। respiration के बारे में जानेंगे कि respiration क्या चीज़ होती है और ये दूसरी चीज़ों से कैसे डिफरेंट है। ठीक है, तो let's start our topic. What is respiration? Actually respiration is a catabolic respiration is a catabolic uh, process in which break oxidative breakdown of food takes place. ठीक है, इसमें क्या है बेटा, respiration में क्या है, कैटाबॉलिक प्रोसेस है जिसमें oxidative breakdown of food takes place to release energy in the form of ATP. Catabolic के की बात करें तो इससे पहले हम बात करते हैं, हमने इससे पहले हमने जाना था किसके बारे में, digestion of food, nutrition in human beings में जाना था डाइजेशन ऑफ फूड। अब फूड जो डाइजेस्ट हुआ था और जो स्मॉल इंटेस्टाइन में डाइजेस्ट होकर एब्जॉर्ब हुआ था, different parts of the body जो डिफरेंट सेल्स हैं उनके अंदर जाके वो ट्रांसपोर्ट हो गया था। अब वहाँ पर क्या होगा, जो फूड जो ट्रांसपोर्ट हुआ था उसका क्या है, कैटाबॉलिक ब्रेकडाउन होगा, यानी कैटाबॉलिक होगा, उसका ऑक्सीडेटिव ऑक्सीडेटिव ब्रेकडाउन होगा, उससे क्या होगी, फिर एनर्जी रिलीज होगी। कैटाबॉलिक का मतलब यहाँ पर क्या है बेटा, ठीक है, यहाँ पर जो कैटाबॉलिक जो वर्ड यूज़ किया है, कैटाबॉलिक का मतलब है ब्रेकडाउन। ठीक है, यानी कि जो ग्लूकोज हमारा जो बना था उसका ब्रेकडाउन होगा और उससे हमारी क्या है, एनर्जी रिलीज होगी। ठीक है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। एक्सोथर्मिक प्रोसेस का मतलब है कि जब ब्रेकडाउन होगा ग्लूकोज का, उसका जो ऑक्सीडेटिव ब्रेकडाउन होगा तो उस दौरान हीट एनर्जी रिलीज होगी, इसलिए से कहा है एक्सोथर्मिक। और यहाँ पर एक वर्ड और लिखा हुआ है ऑक्सीडेटिव ब्रेकडाउन। ऑक्सीडेटिव ब्रेकडाउन का मतलब क्या है कि जो ब्रेकडाउन होगा with the help of oxygen होगा। ठीक है, कैटाबॉलिक है यानी कि टूटेगा वो, जो कॉम्प्लेक्स जो मॉलिक्यूल था, ग्लूकोज था, टूटा है सिंपलर वन फॉर्म के अंदर। और एक्सोथर्मिक का मतलब क्या है, जब ये प्रोसेस होगा respiration का, उस दौरान हीट एनर्जी रिलीज होगी। ठीक है, और ये जो ब्रेकडाउन होगा सारा फूड का, वो किसके प्रेजेंस में होगा, ऑक्सीडेटिव लिखा मतलब ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होगा, ऑक्सीजन की हेल्प से होगा ब्रेकडाउन। ठीक है, और जो एनर्जी रिलीज होगी वो किस फॉर्म में रिलीज होगी, एटीपी की फॉर्म में रिलीज होगी। ठीक है, अब आगे जो ये ब्रेकडाउन होगा फूड का, मैंने बताया था डिफरेंट सेल्स में फूड जाएगा, वहाँ पर उनका ब्रेकडाउन होगा, तो जो इनसाइड द बॉडी होगा is used in cells to provide energy for various life processes. ठीक है, जो एटीपी का रिलीज हुई वो एटीपी क्या है, डिफरेंट प्रोसेसेस में यूज होगी।
ठीक है, बॉडी के ट्रांसपोर्ट में कह सकते हो मूवमेंट होगी, बॉडी के अंदर ट्रांसपोर्ट करना कुछ चीज़ें मूवमेंट है, लोकोमोशन है, ठीक है, और जो दूसरे प्रोसेस जो चल रहे हैं हमारे बॉडी के अंदर उनकी एनर्जी की रिक्वायरमेंट पूरी होगी किसके द्वारा, एटीपी के द्वारा। ठीक है, तो ये तो हो गया हमारा जो एटीपी का फॉर्मेशन हुआ, जो एनर्जी का फॉर्मेशन हुआ वो यूज़, वो ATP in the as a energy की फॉर्म यूज़ होगी, in the form of energy use होगी इनसाइड द सेल्स. ठीक है, अब सेल्स के अंदर ये यूज़ हो रही है तो इसीलिए इसको हम क्या कह सकते हैं, सेलुलर respiration कह सकते हैं। ठीक है, सेल के अंदर हो रही है। तो रिएक्शन आप देखोगे तो रिएक्शन में हो क्या रहा है, यहाँ पर जो फूड है, ठीक है, in the presence of oxygen उसका ब्रेकडाउन हुआ किसके अंदर, वाटर के अंदर और कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर, और साथ में हमारी क्या रिलीज हुई, एनर्जी। ठीक है, बात समझ में आ रही है बेटा। फूड का ब्रेकडाउन होगा, जो हम, अ, सांस लेते हैं, जो ऑक्सीजन हमारे बॉडी के अंदर जाती है, उ-, उस ऑक्सीजन को यूज़ करके हमारे जो बॉडी के सेल्स हैं, जो फूड है, फूड यानी कि in the form of glucose, ठीक है, किस फॉर्म में हो रहा है बेटा वो, ग्लूकोज की फॉर्म में जो फॉर्म, फॉर्म हुआ था हमारा, उसका ब्रेकडाउन होगा सेल्स के अंदर और उससे क्या बनेगी, एनर्जी, जो हमारी बॉडी के सेल्स के अंदर, जो हमारे बॉडी के सेल्स हैं उसको यूटिलाइज करेंगे फॉर देयर डिफरेंट पर्पसेज। ठीक है, अब देखो यहाँ देख सकते हो आप C six H twelve O six plus six O two, तो, अ, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में C six H twelve O six क्या है, ग्लूकोज है हमारा, कार्बोहाइड्रेट है, इसका ब्रेकडाउन हो रहा है। ठीक है, ब्रेकडाउन होके क्या बना रहा है, ये वाटर बन रहा है, साथ में कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है, साथ में जो six eighty six kilo calorie, ठीक है, ये एनर्जी का फॉर्मेशन हो रहा है, ये एटीपी की बात हो रही है, यहाँ पर इतनी एनर्जी हमारी रिलीज होती है जब एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल हमारा ब्रेकडाउन होता है। ठीक है, तो टोटल जो एटीपी बनते हैं हमारे ड्यूरिंग, अ, respiration, हमारे कितने एटीपी बनते हैं बेटा, 38 एटीपी की फॉर्मेशन होती है। ठीक है, 38 एटीपी बनते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, NTSE के पॉइंट ऑफ व्यू से। जब एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल का ब्रेकडाउन होता है तो उसके अंदर 38 एटीपी की फॉर्मेशन होती है। ठीक है, so the, this is all about the respiration. तो देखो अब respiration हमने क्या जाना, आम भाषा में लोग, अ, हम क्या जानते हैं कि भाई एयर को इनहेल करना respiration कहलाता है। ठीक है भाई, ये सिमिलर है breathing के। Breathing जो हमने इनहेलेशन की है इसे breathing कहते हैं। ठीक है, respiration के बाद मैंने कहा क्या कहा आपको कि यहाँ ब्रेकडाउन होता है किसका, अ, फूड का। मगर जब नॉर्मल breathing करते हैं, breathing के दौरान हम सांस को जब सांस लेते हैं अंदर की तरफ तो ऑक्सीजन अंदर जाती है। ठीक है, वो ऑक्सीजन का एक्सचेंज होता है हमारे लंग्स के अंदर ब्लड के साथ विद our outer environment. ठीक है, ये तो है breathing. ठीक है, ये फिजिकल फिनोमिना होता है, मगर respiration क्या है, फिजिकल फिनोमिना, फिनोमिना नहीं है, ये आपका बायो बायोकेमिकल फिनोमिना है जो बॉडी के सेल्स के अंदर होता है, ठीक है। ये सेल्स के अंदर होता है और breathing हमारी क्या होती है, एक फिजिकल फिनोमिना है, सिंपल एक्सचेंज होता है गैसेस का between the external environment and the body, ठीक है। तो नेक्स्ट हम जानेंगे बेटा किसके बारे में कि respiration और जो breathing है उसके अंदर क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो breathing एंड respiration में क्या डिफरेंस है बेटा, मैंने बताया आपको, इट इज़ फिजिकल प्रोसेस लिखा हुआ है यहाँ पर, it is a physical, it is a, it is a physical process और ये respiration क्या है, बायोकेमिकल प्रोसेस है, ठीक है। बायो के फिजिकल प्रोसेस में क्या है, सिर्फ यहाँ पर क्या होता है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस होती है बिटवीन द लंग्स, लंग्स के अंदर, between the blood and the external environment, ठीक है। तो ऑक्सीजन अंदर जाती है, ठीक है, लंग्स के अंदर, और वहाँ से बाहर हम क्या लेके आते हैं बेटा, सी ओ टू। बाहर क्या लेके आते हैं, सी ओ टू छोड़ते हैं, ठीक है। तो ये है फिजिकल प्रोसेस। मगर यहाँ पर respiration में बायोकेमिकल प्रोसेस होती है, यानी कि जो बायो मतलब सेल्स के अंदर, लिविंग सेल्स के अंदर जो प्रोसेस है, ठीक है, जो ग्लूकोज का जो ब्रेकडाउन हो रहा है, ठीक है, उसे कहते हैं बायोकेमिकल प्रोसेस। सेकंड पॉइंट क्या कहता है, मैंने बताया आपको भाई ये क्या करता है, it exhibit in taking of oxygen and release of carbon dioxide, ठीक है। भाई ऑक्सीजन इनहेल करते हैं हम, कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सहेल करते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है। जब लास्ट हमने देखा था पीछे की तरफ, हमने यहाँ तक ब्रेकडाउन होता है फूड का, तो यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड भी बनती है और वाटर भी बनता है, ठीक है। जब आप सांस छोड़ते हो तो आप सांस को फू-, आप फूंक मार के देखना, हवा निकालना मुंह के थ्रू, तो आपको एहसास होगा कि हमारी जो एयर जो हम एक्सहेल कर रहे हैं ये साथ गर्म के साथ साथ इसके अंदर थोड़ा मॉइस्चर कंटेंट मिलेगा, आपको पानी देखने को मिलता है, ठीक है। और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड तो होती ही होती है हमारी। तो ये जो वाटर वेपर्स निकल रहे हैं हमारे क्या है, as a result of respiration है, ठीक है। तो इसीलिए कहा है कि जो respiration के अंदर ये क्या कहलाता है, oxidative breakdown of food to release, release energy, ठीक है, उसका ऑक्सीडेटिव ब्रेकडाउन होता है। यहाँ पर ऐसा नहीं होता, यहाँ पर सिर्फ ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज, एक्सचेंज होता है विद द बॉडी, ठीक है। और थर्ड पॉइंट क्या कहता है इसके अंदर कि इसके अंदर सिर्फ ओनली लंग्स आर यूज्ड, मगर यहाँ पर क्या है respiration में, तो जिस सेल के अंदर हो रही है उसका साइटोप्लाज्म के अंदर होगा ये कुछ प्रोसेस, कुछ प्रोसेस कहाँ पर होगा, माइटोकॉन्ड्रिया में होगा, ठीक है। जो, जो ग्लूकोज का जो ब्रेकडाउन होगा वो हमारा वो साइटोप्लाज्म में होता है with the help of a cycle known as glycolysis, ठीक है। तो ग्लाइकोलिसिस का मतलब है, ग्लाइको मतलब ग्लूकोज की बात हो रही है, लिसिस मतलब उसका टूट, लिसिस मतलब टूटना, उसका ब्रेकडाउन। ये जो प्रोसेस हमारा वो कहाँ पर होता है, साइटोप्लाज्म में होता है। और उसके बाद जो ग्लाइकोलिसिस में जो एंड प्रोडक्ट हमारा आता है पायरुविक एसिड बनता है, वो पायरुविक एसिड हमारा कहाँ पर एंटर करता है, फिर वो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर एंटर करता है थ्रू क्रेब्स साइकिल, ठीक है। तो वहाँ पर उसका फर्दर ब्रेकडाउन होता है, इसीलिए कहा कि वहाँ पर total eight, thirty eight A T P बनते हैं। साइटोप्लाज्म जो ग्लाइकोलिसिस के अंदर हमारे एट ए टी पी की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। जो ग्लाइकोलिसिस का ब्रेकडाउन हुआ साइटोप्लाज्म के अंदर, वहाँ पर आठ ए टी पी बने और वो जो एंड प्रोडक्ट था ग्लाइकोलिसिस का क्या था बेटा हमारा, वो पायरुविक एसिड। जब वो पायरुविक एसिड एंटर करेगा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, तो वो जब उसका ब्रेकडाउन होगा तो उसका ब्रेकडाउन होगा तो वहाँ टोटल वहाँ पर थर्टी ए टी पी की फॉर्मेशन हमारी वहाँ पर होगी। टोटल हमारे कितने हो गए, थर्टी एट हो गए, ठीक है। सेकंड पॉइंट क्लियर है। और फोर्थ पॉइंट क्या कहता है हमारा, भाई ये जैसा कि मैंने बताया फिजिकल प्रोसेस है, तो फोर्थ पॉइंट में क्या कह रहा है कि एंजाइम मीडिएटेड प्रोसेस नहीं है, इसमें कोई भी एंजाइम यूज़ नहीं होता है, बल्कि जो ये respiration का जो प्रोसेस है ये टोटली एंजाइम मेडिएटेड प्रोसेस होता है, ठीक है। जितने मैंने बताया आपको ग्लाइकोलिसिस के बारे में बताया, ठीक है, और जो क्रेब्स साइकिल हमारी होती है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर उसके बारे में मैंने बताया। तो वो जितने भी स्टेप्स में जो ब्रेकडाउन होता है ग्लाइकोलिसिस के अंदर और क्रेब्स साइकिल के अंदर, वो totally controlled by the enzymes, ठीक है, एंजाइम्स द्वारा कंट्रोल होता है, इसलिए respiration क्या है, एंजाइम मेडिएटेड प्रोसेस है। अगर हम बात करें breathing की, ये एक आपका रैपिड प्रोसेस है, बड़ा फास्ट है। अगर हम नॉर्मल breathing रेट की बात करें, हमारे जो नॉर्मल breathing रेट क्या है, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा यहाँ पर कि breathing रेट हम पंद्रह से सोलह बार या पंद्रह से अठारह बार, कहीं कहीं पंद्रह से अठारह भी लिखा हुआ है, तो पंद्रह से अठारह बार हम एक मिनट में सांस लेते हैं, ठीक है। ये फिजिकल प्रोसेस है। और ये जो प्रोसेस है कौन सा, respiration का, ये respiration का जो प्रोसेस है ये काफ़ी स्लो प्रोसेस होता है, बड़ा धीरे धीरे ब्रेकडाउन होता है किसका, फूड का, और उससे हमारे एनर्जी का लिबरेशन होता है, ठीक है। नेक्स्ट हम जानेंगे बेटा जो difference between combustion and respiration. Respiration और combustion में क्या डिफरेंस है। देखो combustion की बात करें, it is a it is non cellular process, ठीक है। नॉन सेलुलर का मतलब है ये सेल्स के अंदर नहीं होता, ये भी एक तरह का फिजियोकेमिकल फिनोमिना है, ठीक है। किसी कागज़ को, किसी चीज़ को आप आग लगाते हो तो वो आपका combustion कहलाएगा, किसी चीज़ को जलाते हो तो वो आप, ठीक है। Respiration की बात करें तो respiration में क्या होगा, ये एक सेलुलर प्रोसेस है जो कि कहाँ होता है, ऑकर्स इन लिविंग, जो ऑकर्स इन लिविंग सेल्स, ठीक है। बात समझ में आ रही है बेटा ये? तो ये एक नॉन सेलुलर प्रोसेस है और respiration क्या है, एक सेलुलर प्रोसेस है, ठीक है। सेकंड हमारा क्या है यहाँ पर, it is physico chemical process, ठीक है। फिजिको केमिकल प्रोसेस क्या है, केमिकल प्रोसेस क्या है बेटा यहाँ पर, फिर पहले हम केमिकल प्रोसेस की बात करते हैं, ठीक है। केमिकल प्रोसेस में क्या है कि वहाँ पर, अ, आपको रिलीज ऑफ, आपको वहाँ कुछ रिएक्शन होती है विद the, अ, जो आपका जो सोर्स है जिसमें हम आग लगाते हैं वो उसकी और जो एयर के के बीच में क्या होती है, रिएक्शन होती है जब, जब फायर लगती है, ठीक है। ट्र-, अम, आग की बात करें, फायर की बात करें, fire is a triangular process जिसमें क्या है आपको, अ, आपको फ्यूल चाहिए, आपको एयर चाहिए, साथ में आपको क्या, क्या कंबस्टिबल, अ, सब्सटेंस चाहिए, ठीक है। जो तो ये तीनों के बीच में रिएक्शन होती है, इसलिए केमिकल प्रोसेस हो गया। फिजिको केमिकल की बात हो रही है, मतलब यहाँ पर क्या है, अ, जो लाइट का फॉर्मेशन होगा साथ में हीट रिलीज होगी, ठीक है, इसलिए हमारा क्या है ये फिजिको केमिकल प्रोसेस है। और ये हमारा क्या है, बायोकेमिकल प्रोसेस है। फिजिकल प्रोसेस मतलब ये सीधी सी बात है, सेल के अंदर नहीं हो रहा है, तो ये बायोकेमिकल प्रोसेस है, यानी कि इनसाइड द लिविंग सेल हो रहा है। और यहाँ पर भी कुछ chemical reactions are going on, वो जो केमिकल रिएक्शन की सेल के अंदर हो रही है, इसीलिए क्या हमारा बायोकेमिकल प्रोसेस है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे थर्ड पॉइंट की। जब भी combustion होगा तो वहाँ पर क्या लाइट और टेम्परेचर लिबरेट होंगी, भाई लाइट निकलेगी साथ में आपको हीट प्रोड्यूस होगी वहाँ पर, ठीक है। और इन केस ऑफ respiration वहाँ पर लाइट लिबरेट, लाइट का रिली-, लाइट रिलीज नहीं होती है। कुछ एक केसेस में लाइट का रिलीज, लाइट रिलीज होती है। फॉर एग्जांपल अगर हमें, अ, बिजनू नाम सुना होगा, ठीक है, बिजनू होता है जब वो रात को निकलता है तो वहाँ पर आपको क्या है वो चमकता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। तो वो केस हमारा एक, अ, एक्सेप्शन केस है जहाँ पर क्या है हमें लाइट देखने को मिलती है, इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि वेरी फ्यू केसेस के अंदर लाइट जनरेट होती है, और नहीं तो हमारा टेम्परेचर तो हमारा क्या है, यानी कि हीट तो हमारी क्या है लिबरेट होती ही होती है। एक यही प्रोसेस है respiration जिसके कारण हमारी जो बॉडी का जो टेम्परेचर है मेंटेन रहता है। अगर respiration के अंदर अगर हीट रिलीज नहीं होगी तो हमारा जो रिक्वायर्ड टेम्परेचर है बॉडी का वो नहीं बन पाएगा, ठीक है। फोर्थ जो पॉइंट क्या कहता है, it is a non enzymatic process. Simple सी बात, अभी हम तो आग लगा रहे हैं, आग लगाई तो वहाँ तो एंजाइम, एंजाइम्स तो डाल नहीं रहे उसके अंदर। सिंपल सी बात है, मैच स्टिक के द्वारा हमने क्या है किसी चीज़ को आग लगा दी, बस वो जल गई, एक इसलिए नॉन एंजाइमेटिक प्रोसेस है। और ये हम जानते ही हैं कि, अ, लास्ट हमने डिस्कस किया था जब हमने ब-, Breathing और respiration में डिफरेंस किया कि जो respiration है वो एंजाइम मेडिएटेड है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे बेटा it is uncontrolled process. भाई एक बार आग लगा दी तो वो क्या है, कंट्रोल पूरी जलने के बाद ही बुझेगी, ठीक है। अगर अपने आप की बात करें, नेचुरली की बात करें, मगर ये जो प्रोसेस है respiration का, ये कंट्रोल्ड प्रोसेस है, अंडर बायोलॉजिकल कंट्रोल रहता है। भाई जब तक ग्लूकोज रहेगा वहाँ पर, जब तक आपको फूड में रहेगा वहाँ पर, तो उसका ब्रेकडाउन होता रहेगा, ठीक है। कभी कभी वो स्पीड अप हो जाएगा, कभी धीरे हो जाएगा, ठीक है, तो मतलब काम चलता रहेगा वहाँ पर। तो काफ़ी जो ये प्रोसेस है हमारा वो under the control of cells है। सेल्स के अंदर कुछ एंजाइम्स होते हैं, ठीक है, कुछ फैक्टर्स होते हैं जो क्या है उसको कंट्रोल करते हैं, किसको, respiration को, ठीक है। ये तो हमारा था बेटा किसके बारे में, combustion एंड respiration के बीच में डिफरेंस है। नेक्स्ट हम बात करेंगे respiration एंड photosynthesis के बीच में क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहली बात है respiration का पॉइंट लें, it is a catabolic process, ठीक है। हमने फर्स्ट जो डिफरेंस किया था, जब हमने जब respiration के बारे में पढ़ा था तो वहाँ पर हमने जाना था कि जो respiration है उसके अंदर ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है, ब्रेकडाउन होके वहाँ पर क्या बनता है, वाटर बनता है, और साथ में क्या बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है और साथ में एनर्जी लिबरेट होती है, टूटता है वहाँ पर। मगर एनाबॉलिक, अगर photosynthesis की बात करें, एक एनाबॉलिक प्रोसेस है। एनाबॉलिक प्रोसेस का मतलब है यहाँ पर सिंपलर सब्सटेंस कंबाइन होके क्या एक कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस बनाएंगे, जैसा कि photosynthesis में होता है। वहाँ पर हमने क्या देखा था बेटा कि जब वहाँ पर हमने क्या देखा था कि सिक्स सी ओ टू, ठीक है, कंबाइन करते हैं किसके साथ है, सिक्स वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ, ठीक है, और क्या फॉर्मेशन करते हैं बेटा वो ग्लूकोज का, C six H twelve O six, ठीक है, six H twelve O six. तो इसलिए कहा गया है कि ये एनाबॉलिक प्रोसेस है, यहाँ पर चीज़ें सिंपलर, ये हमारे सिंपलर सब्सटेंसेस हैं और इससे हमारे कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस का फॉर्मेशन हुआ, इसलिए कहते हैं कि ये एनाबॉलिक प्रोसेस है, इसमें चीज़ें बनती हैं और respiration में चीज़ें टूटती हैं, ठीक है। Respiration क्या है बेटा, respiration is a, respiration is a oxidative process. जो respiration का एक ऑक्सीडेटिव प्रोसेस है, ऑक्सीडेटिव मतलब यहाँ पर क्या है, हम ऑक्सीजन का यूज़ करते हैं, यहाँ पर क्या है with the help of oxygen ये काम हो रहा है, ठीक है। ये क्या है, कार्बोक्सिलेटिव है। कार्बोक्सिलेटिव का मतलब है ये जो कार्बोक्सी वर्ड आया है ये हमारा कार्बन डाइऑक्साइड से आया है, यहाँ पर क्या है with the help of carbon dioxide होता है, ठीक है। photosynthesis में कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ करते हैं for the formation of plants, for the formation of their food, ठीक है। इसीलिए ये कार्बोक्सिलेटिव प्रोसेस है और ये हमारा कौन सा प्रोसेस है, ऑक्सीडेटिव। यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट मैंने बताया था कि कैटाबॉलिक प्रोसेस है, तो इस थर्ड पॉइंट हमारा वही डिस्कस किया हुआ है। यहाँ पर जो ऑर्गेनिक जो मटेरियल है उसका ब्रेकडाउन होगा to release energy, water and carbon dioxide. ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, energy, water and carbon dioxide का लिबरेशन होगा जब ऑर्गेनिक मटेरियल को हम तोड़ेंगे सेल्स के अंदर। यहाँ पर क्या होगा, इनऑर्गेनिक मैटर को ऑर्गेनिक मैटर में कन्वर्ट किया जाता है। ठीक है, नहीं कार्बन डाइऑक्साइड को और वाटर को से जो से मिलकर वो क्या बनाता है, कार्बोहाइड्रेट बनाता है, यानी कि और एक ऑर्गेनिक मैटर है। ठीक है, स्टार्च का फॉर्मेशन होता है वहाँ पर। तो प्लांट के अंदर जो photosynthesis होती है वहाँ पर इनऑर्गेनिक मैटर को ऑर्गेनिक मैटर में कन्वर्ट किया जाता है। ठीक है, जो लास्ट पॉइंट हमारा क्या कहता है, जब भी कैटाबॉलिक की बात हुई है, यानी कि कैटाबॉलिक में ब्रेकडाउन होगा, ब्रेकडाउन होगा तो वहाँ पर क्या है, बॉडी का वेट डिक्रीज होगा। यहाँ पर चीज़ें बन रही हैं तो यहाँ पर क्या है, बॉडी का वेट इंक्रीज होगा। ठीक है, तो पहला पॉइंट हमारा था कैटाबॉलिक, इसका था हमारा एनाबॉलिक। यहाँ पर क्या है, ऑक्सीडेटिव प्रोसेस है, ये कार्बोक्सिलेटिव प्रोसेस है। थर्ड पॉइंट क्या कहता है, यहाँ पर ऑर्गेनिक मटेरियल का ब्रेकडाउन होता है to release energy, water and carbon dioxide. और यहाँ पर क्या होता है बेटा, इनऑर्गेनिक मैटर को यूज़ करके ऑर्गेनिक मैटर की फॉर्मेशन होती है। इस केस में क्या है, बॉडी का वेट डिक्रीज होता है respiration में, और यहाँ पर क्या होता है, बॉडी का वेट इंक्रीज करता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है बेटा ये। तो आज हमारा का टॉपिक हमारा इतना ही था। नेक्स्ट टॉपिक में हम बात करेंगे डिफरेंट जो आपका जो respiration है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ respiration के बारे में जानेंगे। ठीक है, और एनिमल्स के अंदर डिफरेंट एनिमल्स में respiration कैसी होती है इसके बारे में जानेंगे। I hope you understand that what we have discuss today. In next coming lecture अब नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.